अरिचय तरुन, क्या तुम जानते हो कि हमारा विद्यालई हमारे घर से कितना दूर है? मैं नहीं जानता, ये कितना दूर है? ये तीन दशमलव दो किलोमेटर दूर है ओ, तीन दशमलव दो किलोमेटर? तुम्हारा मतलब तीन किलोमेटर, ठीक है? नहीं तरुन ये तीन किलोमेटर से ज्यादा है हम्म मैं दशमलव दोन नहीं समझ पा रहा ये क्या है मैं तुम्हें बताता हूँ तीन दशमलव दो तीन और चार के बीच में पड़ता है और हम बिंदु के बाद इस संख्या को दशमलव संख्या कहते है वास्थव में ये पूर्ण संख्या एक भाग है बच्चों इस पाठ में हम दशमलव के बारे में सीखेंगे सीखने के लिए साथ आए आउं सीखे दशमलव की अवधार्ना का वर्नन करना दैनिक जीवन में दशमलव के प्रयोक किलाब की चर्चा करना आवर्ती और सांथ दशमलव को परिभाशित करना अपरी में संख्याओं को पहचानना दशमलव क्या है? मूलत हाँ दशमलव एक पूर्ण संख्या का भाग है भिन्न पांच पटादस को दशमलव पांच लिखा जा सकता है दशमलव बिन्दु को देख कर आप आसानी से एक दशमलव की पहचान कर सकते हैं दशमलव एकाई दशमलव को समझने के लिए पहले हमें स्थानियम मान को समझना होगा कल्पना कीजिए कि हमारे पास एक आयत है जो एक पूर्ण संख्या का प्रतिनिधत्व करता है यदि हम इसे दस बराबर आयतों में बाढ़ दें तो हमारे पास एक का दस भाग होगा या हम इसे दसवा भाग भी कह सकते हैं अब यदि हम उन आयतों को 10 छोटे आयतों में बाड़ दें, तो हमारी पास 10 गुणा 10 यानि 1 का 100 भाग होगा, जोकि उसका 100 भाग होगा। अब यदि हम उन आयतों को दस छोटे आयतों में बाड़ दें, तो हमारी पास दस गुणा सो यानि एक का हजार भाग होगा, जो कि उसका हजारवा भाग होगा। अतह, दसवा भाग, सौवा भाग और हजारवा भाग को दशमलव की एकाई कहते हैं। दशमलव का स्थानिय मान, दशमलव को लिखना काफी आसान है। दशमलव, बिंदू के दाई तरफ की संख्याएं दशमलव हैं। उसका स्थानिय मान, दसवा, सोवा, हजारवा इत्यादी है। जबके दशमलव, बिंदू के बाई तरफ की संख्याएं एक पूर्ण संख्या होती है। उसका स्थानिय मान, एकाई, दहाई, सैकडा, हजार इत्यादी होता है। इसलिए इस संख्या को हम 64 और 86 सौवा भाग पढ़ेंगे। दशमलव का सामान्य प्रयोग क्या आप जानते हैं कि एक रुप्या, सो रुपे का सौवा भाग है। क्या ये मजीदार नहीं है। हम दशमलव का उप्योग, मापन, वजन और तापमान के लिए भी कर सकते हैं। इसलिए दशमलव बहुत ही महत्पून होता है। दशमलव का जोड और खटाव पूर्ण संख्याओं की तरह ही दशमलव का जोड और खटाव भी आसान है। इसके लिए आपको पहले दशमलव को एक सीध में लाना होगा। देखा, ये आसान है। दशमलव संख्याओं की तुलना करना भी आसान है। जिस संख्या में दशमलव के अंग कम है उसके अंत में शून्य लगाकर दूसरे संख्या के अंगों को बराबर करके और आप ततकाल बता सकते हैं कि कौन सी संख्या बढ़ी है। याद रखे दशमलव अंगों के दाइं तरफ शून्य बढ़ाने से उनका मान परिवर्तित नहीं होता। आवर्ती दशमलव कुछ दशमलव कभी खत नहीं होते और उनके दाइं तरफ अंग पढ़ते ही जाते हैं। एक बटा तीन के भिन की दशमलव संख्या देखिए। आपने क्या देखा? ये दशमलव तीन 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 से शुरू होकर ऐसे ही बिना खत्म हुए बढ़ता जाता है। अतह इस तरह के दशमलव को आवर्ती दशमलव नाम दिया जाता है। आप चाहें तो इसे तीन दसवे भाग या तीन सौवे भाग के बाद इसे रोग सकते हैं। लेकिन आखरी अंग के आगे एक रेखा लगा देना ज्यादा उजित होगा। इस रेखा से पता चलता है कि अंग आवर्ती है। जो दशमलव समाप्थ हो जाते हैं उनही सांथ दशमलव कहते हैं। अपरी में संख्याएं। कुछ दशमलव अपरी में संख्या कहलाते हैं। ये ना समाप्थ होते हैं ना ही आवर्ती होते हैं। पाई इसका एक अच्छा उधारन है, जो किसी वृत्त के परिधी और व्यास का अनुपाद होती है. ये संख्या तीन दशमलव, एक चार, एक पाँच, नौ से शुरू होती है और बिना किसी आवर्ती या अन्य तरीके से अनन तक जारी रहती है. हमने क्या चर्चा की? दशमलव एक पूर्ण संख्या का भाग होता है. दशमलव का प्रयूग प्रतिदिन मुद्रा, वजन, तापमान और दूरी के मापन की बातचीत में होता है. दशमलव को दशमलव बिन्दू के एक सीध में रख कर जोड़ा या घटाया जा सकता है. कुछ दशमलव जो ना आवर्ति होते हैं ना ही समाप्त होते हैं, उन्हें अपरिमय संख्या कहते हैं. उन्हेंव dशब कर दिया में होते हैं, तापन कि आहा हैं.